Hello guys, welcome to Study with Fascination. This is class 9 Science Olympiads chapter 6 Tissues part 4. तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 से। Observe the given figures of three different plant and select the correct option. हमारे पास तीन डिफरेंट प्लांट टिश्यू हैं, हमें सिलेक्ट करना है करेक्ट ऑप्शन। तो सबसे पहले है फर्स्ट, ये जो हमारा टिश्यू है ये है हमारा पैरेन्काइमा टिश्यू। तो फर्स्ट है हमारा पैरेन्काइमा। इसके बाद है सेकंड, जो हमारा सेकंड है ये है हमारा कोलनकाइमा टिश्यू। तो सेकंड है कोलनकाइमा, और जो हमारा थर्ड है ये है हमारा स्क्लेरेन्काइमा। इसके बाद रीड करते हैं statement. Statement number first, A and B consist of living cells while C consist of dead cells. इसमें लिखा गया है कि जो ए और बी है यानी कि पैरेन्काइमा और कोलनकाइमा, इनके अंदर लिविंग सेल्स होते हैं, और जो हमारा स्क्लेरेन्काइमा है इसके अंदर डेड सेल्स होते हैं। ये स्टेटमेंट है हमारी करेक्ट। इसके बाद है B, cytoplasm is present in cells of A while it is absent in cells of B and C. ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट। जो हमारा साइटोप्लाज्म है वो प्रेजेंट होता है पैरेन्काइमा में और कोलनकाइमा में, वो हमारा स्क्लेरेन्काइमा में प्रेजेंट नहीं होता। लेकिन इसमें लिखा गया है ये हमारा बी और सी दोनों में प्रेजेंट नहीं होता, तो ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट। इसके बाद है C, cell walls of A B and C bear uniform thickening of suberin. ये भी स्टेटमेंट है हमारी इनकरेक्ट। सुबरिन हमारा प्रेजेंट होता है कॉर्क सेल में, और ये जो हमारे सेल है इनके अंदर कोलनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा के अंदर प्रेजेंट होता है लिग्निन। इनके अराउंड सुबरिन प्रेजेंट नहीं होता, इनकी वॉल्स के अराउंड प्रेजेंट होता है लिग्निन। इस स्टेटमेंट में लिखा गया है ए बी सी तीनों के अंदर सुबरिन प्रेजेंट है, ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट। सिर्फ बी और सी इन दोनों के अंदर लिग्निन प्रेजेंट होता है, ना कि सुबरिन, तो ये है इनकरेक्ट। इसके बाद है D, parenchyma provides mechanical strength to the plant while collenchyma and sclerenchyma serve as storage tissue. ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट। पैरेन्काइमा का काम होता है स्टोरेज, कोलनकाइमा का काम होता है फ्लेक्सिबिलिटी, और स्क्लेरेन्काइमा का काम होता है हमारा मैकेनिकल स्ट्रेंथ। तो ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट। हमसे पूछा गया था करेक्ट स्टेटमेंट, तो जो हमारा आंसर है वो है option number A, A and B consist of living cells while C consist of dead cells. इसके बाद है direction for question number 17 and 18, यानी कि ये डायरेक्शन क्वेश्चन नंबर 17 और 18 दोनों के लिए है। Refer to the given dichotomous key and answer the following questions.
तो सबसे पहले इसको स्टडी करते हैं। सबसे पहले है फर्स्ट, इसके अंदर है part A, the cells of tissue have walls. Go to second. जो ये हमारा टिश्यू है इसके सेल्स के पास वॉल्स प्रेजेंट होती है और इसके बाद हमें जाना है सेकंड पर, तो इसको हम कर देते हैं कट। अब हम जाते हैं सेकंड पर। ये है हमारा सेकंड, इसके अंदर जो पार्ट ए है इसके अंदर लिखा हुआ है it is made of only one type of cells. Go to fourth. तो सबसे पहले हमें बताया गया था इसके सेल्स के पास वॉल्स होती है। अब हमें बताया गया है ये हमारा एक टाइप के सेल से बना होता है, तो इसको भी कर देते हैं कट। हमें जाना है फोर्थ पर, तो ये है हमारा फोर्थ और इसमें लिखा गया है सेल स्टोर एयर। जो हमारा सेल है वो स्टोर करता है एयर और ये है हमारा पी, तो पी है हमारा एरनकाइमा, क्योंकि जो एरनकाइमा है इसके अंदर स्टोर होती है एयर, इसके पास प्रेजेंट होती है वॉल्स और ये हमारा एक टाइप के सेल से बना होता है, तो पी है हमारा एरनकाइमा। इसके बाद हम करते हैं फर्स्ट का B part, the cells of tissue have no walls. Go to third. जो सेल्स हैं टिश्यू की उसके पास वॉल्स नहीं है, हमें जाना है थर्ड में, तो इसको कर देते हैं कट। हमें जाना है थर्ड में। जो थर्ड का फर्स्ट पार्ट है इसके अंदर लिखा हुआ है the tissue lines the fallopian tubes. जो टिश्यू है ये हमारा मिलता है फैलोपियन ट्यूब्स में और ये है हमारा आर, तो आर है हमारा सिलिएटेड कॉलमनार टिश्यू। सबसे पहले हमें बताया गया था इसके पास वॉल्स नहीं होती और सिलिएटेड कॉलमनार टिश्यू के पास वॉल्स नहीं होती। उसके बाद हमें बताया गया है ये मिलता है फैलोपियन ट्यूब्स में, तो आर है हमारा सिलिएटेड कॉलमनार टिश्यू। तो इसके बाद हम करते हैं सेकंड का B part, it is made of more than one type of cells. Go to fifth. ये हमारा एक से ज़्यादा टाइप के सेल्स से बना होता है, हमें जाना है फिफ्थ में, तो इसको कर देते हैं कट। जो हमारा फिफ्थ है इसका फर्स्ट पार्ट है द टिश्यू कंडक्ट्स वाटर। वो टिश्यू जो कंडक्ट करता है वाटर वो होता है हमारा जाइलम, तो टी है हमारा जाइलम। और इसी का जो बी पार्ट है the tissue conducts organic nutrients, इसका हो जाएगा हमारा फ्लोएम। इन दोनों के अंदर मोर देन वन टाइप के सेल होते हैं। तो हमने कर लिया पी, क्यू, आर और टी। इसके बाद बचे एस और यू। जो हमारा एस है इसके अंदर लिखा गया है द टिश्यू ट्रांसपोर्ट्स न्यूट्रिएंट्स। जो एस है ये ट्रांसपोर्ट करता है न्यूट्रिएंट्स, तो जो हमारा एस है ये होगा हमारा ब्लड। जो ब्लड है ये ट्रांसपोर्ट करता है न्यूट्रिएंट्स और इसके पास सेल वॉल भी प्रेजेंट नहीं होती। इसके बाद बचा हमारा यू। जो यू है ये हमारा एक मैकेनिकल टिश्यू है, यानी कि इसका काम होता है मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना, तो ये है हमारा स्क्लेरेन्काइमा।
तो सबसे पहले है पी, पी है एरनकाइमा, उसके बाद है क्यू, क्यू है हमारा फ्लोएम, उसके बाद है आर, आर है सिलिएटेड कोलमनार टिश्यू, और जो एस है वो है हमारा ब्लड, टी है हमारा जाइलम, यू है हमारा स्क्लेरेनकाइमा। तो अब हम करते हैं question number 17, select the incorrect option regarding tissues P Q R S T and U. हमें बताना है करेक्ट ऑप्शन। सबसे पहले है फर्स्ट, पी हमारा मिलता है एक्वेटिक फ्लोटिंग प्लांट्स में, जो कि है हमारा करेक्ट, क्योंकि पी है हमारा एरनकाइमा। और जो टी है ये हमारा एक्वेटिक प्लांट्स में नहीं मिलता, ये भी है हमारा करेक्ट, क्योंकि जो टी है ये है हमारा जाइलम। जाइलम का काम होता है वाटर ट्रांसपोर्ट करने का। जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं वो हमारे ऑलरेडी वाटर के अंदर रहते हैं, तो उनको जाइलम की ज़रूरत नहीं है, तो टी हमारा प्रेजेंट नहीं होता एक्वेटिक प्लांट्स में, तो ये स्टेटमेंट है करेक्ट। इसके बाद statement B, R and S are animal tissues while P and Q are plant tissues. ये भी स्टेटमेंट है हमारी करेक्ट। Are था हमारा सिलिएटेड कोलमनार टिश्यू और जो एस है वो है हमारा ब्लड, जो कि हमारे एनिमल टिश्यूज़ हैं, और पी है हमारा एरनकाइमा और क्यू है हमारा फ्लोएम, जो कि हमारे प्लांट टिश्यूज़ हैं, तो ये भी स्टेटमेंट है करेक्ट। इसके बाद है C, S can be xylem, Q can be blood and U can be parenchyma. ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट। जो हमारा एस है वो हमारा जाइलम नहीं है, वो है हमारा ब्लड, और जो हमारा क्यू है ये है हमारा फ्लोएम, लेकिन इसमें लिखा गया है ब्लड, और जो हमारा यू है, यू है हमारा स्क्लेरेनकाइमा, लेकिन इसमें लिखा गया है पैरेन्काइमा, तो ये भी है इनकरेक्ट। तो ऑप्शन नंबर सी है हमारा इनकरेक्ट। इसके बाद है D, R is ciliated epithelial tissue whereas U possesses uniform wall thickenings of lignin. जो आर है ये है हमारा सिलिएटेड एपिथेलियल टिश्यू, जो कि करेक्ट है, और जो हमारे यू है इसके पास यूनिफॉर्म वॉल थिकनिंग है, यू है हमारा स्क्लेरेनकाइमा और इसके अराउंड होती है लिग्निन की वॉल, जो कि करेक्ट है। तो हमसे पूछा गया था इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो जो हमारा आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, ये स्टेटमेंट है हमारी इनकरेक्ट। इसके बाद है question number 18, select the correct match of tissues and its location in body. हमें बताना है करेक्ट मैच ऑफ टिश्यू और उसकी लोकेशन। सबसे पहले है हमारा फर्स्ट, पी हमारा मिलता है एपिकल मेरिस्टेम में, और जो आर है ये हमारा मिलता है स्किन के अंदर। ये स्टेटमेंट है हमारी इनकरेक्ट। जो हमारा पी है ये हमारा मिलता है एक्वेटिक प्लांट्स की बॉडी में, ये हमारा एपिकल मेरिस्टेम में नहीं मिलता। और जो आर है ये हमारा मिलता है फैलोपियन ट्यूब में और नेसल पैसेज में, लेकिन इसमें लिखा गया है स्किन, तो ये है इनकरेक्ट। इसके बाद है बी, क्यू हमारा मिलता है epidermal covering of leguminous seeds और यू हमारा मिलता है लीफ पेटियोल में। ये भी स्टेटमेंट है हमारी इनकरेक्ट। जो हमारा क्यू है ये है हमारा फ्लोएम और ये हमारा एपिडर्मल कवरिंग में प्रेजेंट नहीं होता लेग्यूमिनस सीड्स की।
क्यू जो है वो है हमारा फ्लोएम, और जो यू है, यू है हमारा स्क्लेरेन्काइमा, और ये हमारा प्रेजेंट नहीं होता लीफ पेटियोल में। इसके बाद है सी, जो हमारा एस है ये है हमारा फ्रूट पल्प, ये है हमारा इनकरेक्ट, एस है हमारा ब्लड और ये हमारा फ्रूट पल्प में प्रेजेंट नहीं होता। इसके बाद है टी, टी हमारा प्रेजेंट होता है बोन कैविटीज़ में, तो ये है इनकरेक्ट। हमारे पास है last option, option number D, R मिलता है ब्रोंकियोल्स में जो कि होती है नेसल पैसेज में, तो ये हमारा करेक्ट है। आर था हमारा सिलिएटेड कोलमनार टिश्यू जो कि मिलता है नेसल पैसेज में और उसके अंदर हमारे आते हैं ब्रोंकियोल्स। इसके बाद है यू, यू था हमारा स्क्लेरेन्काइमा और ये मिलता है ग्रिट ऑफ गवावा में। ये स्टेटमेंट है हमारी करेक्ट, तो जो हमारा आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद है direction for question number 19 and 20। हमारे पास एक पैसेज, हमें इसको रीड करना है। The nervous tissue consist of special nerve cell called cyton. ये है हमारा इनकरेक्ट। जो नर्वस टिश्यू है इसके पास स्पेशल नर्व सेल होते हैं जिनको कहते हैं न्यूरॉन, लेकिन इसमें लिखा गया है साइटोन जो कि इनकरेक्ट है। The cell is divided into axon and neuron, ये भी हमारा इनकरेक्ट है। जो हमारा न्यूरॉन है वो डिवाइडेड होता है एक्सोन में और साइटोन में। The cyton has thread like structures extended from it called X. हमने देखा कि जो साइटोन है वो हमारा इनकरेक्ट है, साइटोन की जगह होना था न्यूरॉन, तो यहाँ पर भी होगा न्यूरॉन। तो ये जो स्टेटमेंट है ये है हमारी the neuron has thread like structures extended from it called X. तो जो हमारी न्यूरॉन है इसके पास थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि एक्सटेंड करते हैं और उनको हम कहते हैं डेंड्राइट्स। तो एक्स है हमारा डेंड्राइट्स। जो हमारा एक्सोन है ये एंड करता है टर्मिनल ब्रांचेज में जो कि बनाती है वाई। जो एक्सोन है ये हमारा एंड होता है एक्सोन एंडिंग्स में जो कि हमारी बनाती हैं साइनेप्स। साइनेप्स हमारा एक स्पेस होता है जहाँ पर होती है केमिकल रिएक्शन और जो मैसेज है वो हमारा ट्रांसफ़र होता है दूसरी न्यूरॉन में। तो अब हम रीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 19। हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट। तो सबसे पहले है first, cyton should be replaced by axon and vice versa. इसमें लिखा गया है साइटोन को रिप्लेस कर देना चाहिए एक्सोन से और एक्सोन को रिप्लेस कर देना चाहिए साइटोन से। ये स्टेटमेंट है हमारी इनकरेक्ट। जो हमारे न्यूरॉन और साइटोन है वो हमारे रिप्लेस होंगे। इसके बाद है B, neuron should be replaced by dendrites. ये भी हमारी इनकरेक्ट है। जो न्यूरॉन है वो हमारा रिप्लेस होना चाहिए साइटोन से। इसके बाद है C, the position of cyton and neuron should be interchanged.
जो साइटोन और न्यूरॉन की पोजीशन है वो हमारी इंटरचेंज होनी चाहिए। ये स्टेटमेंट है हमारी करेक्ट। इस पैसेज में न्यूरॉन की जगह लिखा हुआ है साइटोन और साइटोन की जगह लिखा हुआ है न्यूरॉन, तो इनकी प्लेस को हमें चेंज करना है। तो ऑप्शन नंबर सी है हमारा करेक्ट। नेक्स्ट है question number 20, select the option that correctly identifies X and Y. हमें बताना है एक्स और वाई। एक्स है हमारा डेंड्राइट्स और जो वाई है वो था हमारा साइनेप्स। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। तो गाइज ये चैप्टर हुआ हमारा कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे चैप्टर नंबर 7।